नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
bollywood actress Jacqueline Fernandez ने दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। एक्ट्रेस ने ठग सुकेश चंद्रशेखर से जुड़े 200 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी द्वारा दायर किए क्रिमिनल केस और चार्जशीट को रद्द करने की मांग की है। जैकलिन को इस मामले में ईडी ने सह आरोपी बनाया है। वहीं दिल्ली पुलिस द्वारा दर्ज एक्सटॉर्शन केस में जैकलिन को गवाह बताया गया है। 8 अगस्त 2021 ईसीआईआर 17 अगस्त 2022 को सेकेंड सप्लीमेंट्री कंप्लेन और इस मामले में हुई कार्रवाई को रद्द करने की मांग करते हुए एक्ट्रेस ने अपनी याचिका में कहा है कि ईडी द्वारा दायर किए गए सबूत साबित करते हैं कि वो निर्दोष है और चंद्रशेखर के टारगेट अटैक की शिकार है। ईडी की यह एफआईआर पिछले साल अगस्त में दिल्ली पुलिस की इकोनॉमिक ऑफेंस विंग द्वारा दर्ज किए गए जबरन वसूली मामले से जुड़ी थी। इस एफआईआर में सुकेश चंद्रशेखर के खिलाफ रैनबैक्सी के पूर्व मालिक शिविंदर सिंह की पत्नी अदिति सिंह से धोखाधड़ी करने और उनसे एक्सटॉर्शन मनी लेने का आरोप है। सुकेश फिलहाल दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद है। ईडी ईडी के मुताबिक जैकलिन से दोस्ती हो जाने के बाद सुकेश ने उनके ऊपर सात करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च कर दिए थे। सुकेश ने जैकलिन को बहुत महंगे महंगे गिफ्ट दिए थे। हालांकि जैकलिन का कहना है कि उन्हें सुकेश के बारे में पता नहीं था कि वो कौन है और क्या करता है। उसने खुद को बड़ा कारोबारी बताया था। जैकलिन के वकील प्रशांत पाटिल का कहना है कि इस मामले में जैकलिन खुद एक पीड़ित है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।